Sakhi Saheli.
सभी सखियों सहेलियों को Manju Dwivedi
और बुआ का नमस्कार, नमस्कार।
नमस्कार। बुआ जी, आपको रक्षाबंधन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं और साथ ही बहुत बहुत प्रणाम, क्योंकि आज बड़ा उत्सव है, बड़ा त्योहार है और इस दिन हम बड़ों को प्रणाम करते हैं।
हम्म। <laughs> हम्म।
और बुआ जी जो होती हैं, तो बहन के बाद जो बहन से पहले बुआ जी जो होती है उनको सम्मान दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
तो आप तो हैं ही प्यारी बुआ।
ओहो हो! क्या बात है भैया, प्यारी बुआ का इतना सम्मान हो गया तो ढेर सारा प्यार, प्यार, प्यार और ढेर सारा प्यार भरा आशीर्वाद।
<laughs> हम्म।
और हमारे एक साथी ने कुछ लिखा है, अभी हमें उसका जवाब भी देना पड़ेगा, पता नहीं अभी देखते हैं।
हम्म।
उन्होंने लिखा है कि बुआ आती थी तो गिफ्ट लेकर आती थी, तो भाई देखो ऐसा है कि <laughs> आज देखते हैं कि गीतों का कौन सा उपहार बुआ लेकर आई हैं, हमारे बारे में लिखा है।
हाँ। हाँ, बिल्कुल।
तो भाई पहली बार तो ढेर सारा आशीर्वाद दे रहे हैं, इसको उपहार के स्वरूप लें आप, चाहे झोली फैलाकर वैसे लें।
हाँ। हम्म।
और सभी बुआ लोग देती ही हैं। और देखो मंजू बिटिया, ऐसा है ना कि तुम आई तो देखो घर में रौनक आ गई।
हम्म।
और ये जो त्यौहार होता है, खासतौर से जब बिटिया लोग आ जाती है ना घर में, तो बस लगता है त्यौहार हो गया पूरा, है ना?
हाँ। हाँ, बिल्कुल।
हम्म।
और बुआ जी आशीर्वाद जो होता है, मुझे लगता है वही सबसे बड़ा उपहार होता है। जो हमारे श्रोता जो लिख रहे हैं ना कि बुआ जी आज क्या लेकर के आई हैं, तो गीतों के रूप में तो उपहार हमारे होंगे ही, तो वो तो आप सुनेंगे ही।
हम्म। जी। हम्म।
और हमारा बिटिया के आने से जो घर आंगन वाकई में बहुत हरा भरा सा लगने लगता है और ऐसा लगता है कि हाँ हमारा बचपन लौट आया है। और बचपन की वो सारी बातें एक के बाद एक, एक के बाद याद आने लगती है कि किस तरह से इस आंगन में हम खेला करते थे, लड़ते थे, झगड़ते थे, बहुत सारी चीज़ें हमारे साथ साथ हुआ करती थी।
हम्म। हम्म। <laughs>
तो वो एक यादों का एक पिटारा सा होता है जो बस चलता चला जाता है।
हाँ, खुल जाता है, खुल जाता है जब ये त्यौहार आते हैं, एक एक कोना दिखाई देता है कि अच्छा यहाँ बैठते थे, ऐसे खाते थे, छोटे थे तो भाई जाहिर है कि कहीं पर भी बैठ जाते थे, कुछ भी खा लेते थे।
<laughs> हम्म। हम्म। हम्म।
अ, चलो पहले इसी की बात कर लेते हैं, कुछ अब यादों का पिटारा खुल गया है तब बाकी विषय तो बाद में बताएंगे दोस्तों।
हाँ। हम्म।
लेकिन भाई अ, कैसे किस तरह से अ, राखी बंधवाने के लिए कभी-कभी तो जब बहुत छोटे थे तो ये लगता था कि सबसे पहले तो उम, सबसे छोटा भाई जो रहता था वो उतावला रहता था कि हमें सबसे पहले बांधा जाए।
हम्म। हम्म।
और हम लोग सोचते थे या बहनें कभी-कभी सोचती थी या माताएं ऐसा सोचती थी कि नहीं क्रम से हो, बड़ा बेटा जो है उसे पहले राखी बंधे।
हम्म।
उसमें भी वो देखती थी कि थोड़ा सा वन- वरिष्ठता <laughs> निभाई जाए।
<laughs> हाँ। हाँ।
लेकिन बच्चे जो हैं वो सोचते थे कि नहीं सबसे पहले हमें बांधी जाए, है ना?
हाँ, क्योंकि छोटों में अ, थोड़ी सी अ, यूं अ, कहते हैं ना कि अ, संयम थोड़ा कम होता है, तो उन्हें लगता है <laughs> हाँ, उत्साह भी होता है और इसलिए वो सोचते हैं कि पहले हमें राखी बांधी जाए और सबसे बड़ी राखी जो है, सबसे सुंदर राखी है, वो हमें बांधी जाए।
नहीं तो उत्साह भी तो रहता है ना। <laughs> जी। हाँ।
तो ये जो एक उतावलापन होता था, इसमें भी बड़ा आनंद हुआ करता था और अभी भी है आनंद तो अ, अभी भी वही भावनाएं हैं, अभी भी वही सब कुछ होता है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल है और हाँ।
हाँ।
और बहुत सारे भाई अभी भी कहते हैं कि नहीं हमें पहले बांधना है।
हम्म।
अब कुछ लोग ने जैसे भे, भेज दिया राखी तब भी वो कहते हैं कि भाई देखो ऐसा है कि तुम्हारी जो दक्षिणा है, जो पैसे देने हैं, जो उपहार देना है, वो रखा हुआ है।
हम्म। हाँ।
तो फिर बहनें भी कहती हैं नहीं नहीं रखे रहिएगा, ऐसा नहीं कि भूल जाइएगा।
<laughs>
तो इसमें मज़ा है, नहीं तो अगर हम बहुत बड़ेपन दिखाएं, अपना बड़कपन दिखाएं तो क्या कहें नहीं नहीं इसकी कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
तो भाई ऐसा ना कहिए, भाई उपहार दे रहा है तो लीजिए, बड़े मज़े से लीजिए, है कि नहीं?
हम्म। <laughs> हाँ, बिल्कुल।
जैसे बचपन में छीन छीन कर लेते थे।
हाँ, और बुआ अ, विवाह से पहले जब भाई-बहन सब साथ में रहते हैं, तब हमें अ, जो उपहार का बहुत महत्व लगता लगता है कि ऐसा लगता है कि क्या मिलेगा, क्या मिलेगा।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन विवाह के उपरांत ऐसा होता है कि बस भाई-बहन आपस में मिल जाए, वही सबसे बड़ा उपहार हमें लगता है। मिलना-जुलना जो होता है ना, ऐसा लगता है कि बस सब कुछ मिल गया, सारे जहान की दौलत मिल गई, अब और कुछ नहीं चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल सही बात है और यही तो हम भी कह रहे हैं कि मिलना ही सबसे बड़ा उपहार हो जाता है और ये त्यौहार बने ही इसीलिए होते हैं कि आप वर्ष भर सोचते रहते हैं कि चलते हैं, मिलते हैं, बात करते हैं, नहीं हो पाता है, लेकिन ये त्यौहार जब आते हैं तो हमें विवश कर देते हैं, ये यादें हमें विवश कर देती हैं कि नहीं भाई एक बार फिर जी लिया जाए ज़िंदगी, है ना?
हम्म। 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 <laughs> बिल्कुल जी लिया जाए और अ, कोशिश हमें करनी चाहिए कि जहाँ तक संभव हो सके भाई से या बहन से मिलने की कोशिश करें ज़रूर, क्योंकि अ, कई बार हमारी लापरवाही भी होती कि अरे अब एक रक्षाबंधन के त्योहार के लिए वहाँ तक क्यों जाए, इतना दूर है हमारा मायका तो हाँ।
हम्म। जी। इतना पैसा क्यों खर्च करें, समय कैसे निकालें, छुट्टी कैसे लें, तमाम बातें, है ना?
हम्म। हाँ, बहुत सारी बातें मन में आती है, लेकिन अ, ये बातें हमें बहुत दुखी करती है जब ऐसा अ, अ, वातावरण मायके में हो जाता है कि अब हम वहाँ नहीं जा पाएंगे, तब हमें लगता है कि अरे जब अच्छा वातावरण था, जब हम जा सकते थे तो क्यों नहीं गए, हमें ज़रूर जाना चाहिए था।
जी। बिल्कुल। ज़रूर जाना चाहिए।
तो अगर मौका मिले आपको, अ, मौका क्या मिले, मौका तो निकालना पड़ता है हमें, तो हाँ बिल्कुल, तो कोशिश कीजिए जाने की कि अगर भाई है, ग- भाभी है, माता पिता है, तो जाइए उनसे मिलिए और रक्षाबंधन का पर्व पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाइए।
हाँ, जहाँ चाह वहाँ राह। हम्म।
हम्म, तो ये कच्चे धागों का बहुत ही गहरा अ, प्यार होता है बुआ जी, है ना?
हम्म। और बहुत मजबूत होता है, बहुत मजबूत बंधन है ये।
हम्म।
और ये तो प्रतीक के तौर पर ही है कहना चाहिए, ये जो रक्षा सूत्र जिसे कहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये संकल्प है कि हम एक दूसरे की रक्षा करेंगे, है ना?
हम्म। बिल्कुल। और अ, बुआ जी जब रक्षा की बात आती है तो केवल भाई बहन के बीच ही नहीं बल्कि जिससे भी हम मदद की उम्मीद रखते हैं या अ, उनसे रक्षा की उम्मीद रखते हैं, उन्हें राखी बांधी जा सकती है या स्नेह सूत्र बांधा जा सकता है।
हम्म। बिल्कुल बांधा जा सकता है और कहीं ना कहीं हम बांधते भी हैं।
हम्म।
जैसे कि जो हमारे संगीतज्ञ लोग हैं वो अपने वाद्य यंत्रों को बांधते हैं, यानी कि ये हम इसके ऊपर आश्रित हैं, है ना?
हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल।
और उसको बांध कर ये उसकी मंगल कामना करते हैं ताकि हमारा भी मंगल बना रहे, है ना?
हाँ अ, बिल्कुल। और इसके अलावा हमारा जो घर होता है, घर की दहलीज होती है, घर का जो दरवाज़ा होता है, वो भी हमारी कितनी रक्षा करता है।
जी। हम्म।
जैसे हम बाहर से घर में आते हैं, मन में एक सुकून सा आ जाता है और लगता है कि बस अब हम पूरी तरह सुरक्षित हैं।
जी। बिल्कुल।
तो कितना आश्रय देता है हर अ, गर्मी, सर्दी, बरसात और कितने ही थपेड़ों से वो हमारी रक्षा करता है।
हम्म। जी। बिल्कुल।
तो जब ये रक्षाबंधन का पर्व आए तो हमें अपने घर की दहलीज पर और घर के दरवाजे पर भी एक राखी या एक रक्षा सूत्र ज़रूर बांधना चाहिए।
ज़रूर बांधना चाहिए और कहीं ना कहीं मंजू बिटिया, ऐसा नहीं लगता कि जो रंगोली हम बनाते हैं ये इसी का प्रतीक है?
हाँ।
या जैसे वाहन की अगर हम बात करें तो वाहन पर हम जैसे माला चढ़ाते हैं किसी भी पर्व पर हो तो ये ख़ास दिन तो बना ही हुआ है, लेकिन इसके साथ साथ कहीं ना कहीं हम समय समय पर गाहे बगाहे किसी किसी मौके पर जैसे पूजा होती है उसके बाद हमें एक सूत्र बांधा जाता है, कलावा जिसे कहते हैं, वो भी रक्षा सूत्र है ताकि जो आते हैं पूजा कराने पंडित जी वो हमारे मंगल की कामना करते हैं, हमें एक तरीके से सुरक्षित रहने के बाद का एक आश्वासन सा देते हैं, हमें मिल जाता है कि अच्छा अब हम सुरक्षित हो गए, हमें सुकून मिल गया, है ना?
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। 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 जी बिल्कुल। वाहन भी हमारी कितनी रक्षा करते हैं बुआ जी।
बहुत।
देखिए जैसे कि हमें अपने कार्यस्थल पर जाना है, कहीं जाने की जल्दी है काम के सिलसिले में, या कभी तबीयत खराब है दवा खाने जाना है, अब वाहन चाहे कुछ भी हो सकता है, स्कूटर हो सकता है, मोटरसाइकिल, साइकिल हो या चार पहिया वाहन हो, कोई भी हो, लेकिन वो हमारी सुरक्षा तो करते ही, हमें गंतव्य तक निश्चित समय पर पहुंचा देते हैं।
जी। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो उन्हें भी हमें राखी बांधकर उनका आभार व्यक्त करना चाहिए और कृतज्ञ होना चाहिए उनका।
जी हाँ। बिल्कुल सही बात है। तो ये हमारे एक साथी ने भी लिखा भी है कि ये हिंदुओं का त्यौहार है, लेकिन बहुत सारे लोग इसे मनाने लगे हैं।
हम्म।
रक्षा बंधन की सबसे सुनने सभी सुनने वालों को बधाई देते हुए हमारे साथी लिखते हैं, भाई बहन के पवित्र प्यार का प्रतीक श्रावण की पूर्णिमा को मनाया जाता है।
हम्म। हम्म।
ये हिंदू धर्म के मानने वाले तो मानते हैं, लेकिन ये पर्व किसी धर्म न होकर भाई बहन के स्नेह का प्रतीक है। ये प्यार हमेशा बने बना रहे, यही प्रार्थना है हमारी, और सब खुश रहें।
हाँ।
तो बात बिल्कुल सही है कि बहुत सारे लोग सिर्फ इसलिए मनाने लगे कि भाई बहन का ये बड़ा प्यारा सा रिश्ता दर्शाता है, है ना।
हम्म। हम्म।
भले ही उनके धर्म में, उनके संप्रदाय में, उनके पंथ में ये नहीं मनाया जाता है, लेकिन उसको इन्होंने आत्मसात कर लिया ना।
हम्म। हम्म। और आज के दिन बुआ हमें पेड़ पौधों की रक्षा का भी हमें संकल्प लेना चाहिए, वो भी हमारी कितनी सुरक्षा करते हैं।
हाँ, बिल्कुल।
देखिए हाँ, जीवनदायी है।
जीवनदायी है।
और पथ पर चलते हुए जब भी हमें बहुत गर्मी का एहसास होता है तो हम आश्रय किसका लेते हैं?
हम्म।
पेड़ का ही लेते हैं।
बिल्कुल।
उसकी छाया में खड़े हो जाते हैं और बड़ा सुकून महसूस करते हैं। और बाकी भोजन और वगैरह सब कुछ तो हमें उसी से मिलता है। तो इसके लिए हमारे आंगन में खड़े हुए पेड़ पौधों को राखी बांध करके उनकी रक्षा करने का वचन हमें देना होगा कि हम उनकी रक्षा करेंगे और उन्हें पलने में बढ़ने में मदद करेंगे और हो सके तो कुछ नए पेड़ भी लगाएंगे।
जी। जी। बिल्कुल लगाएंगे। और जब हम एक बार राखी बांध देंगे तो जाहिर है कि वो सुरक्षित रहे, वो फले फूले ठीक से, हम उसका ध्यान रखेंगे अपने भाई की तरह, अपने जीवन की तरह, एक तरह से कहना चाहिए प्राण से प्यारे जैसे भाई होते हैं, भतीजे होते हैं, वैसे ही इन सब का भी ख्याल रखेंगे कि भाई ये कहीं से भी मुरझाएं ना।
हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और बिटिया लोग जब आती हैं तो भाई में कहीं ना कहीं अपने माता पिता को भी देखती हैं कि भाई अगर माता पिता हैं तो जाहिर है कि हम भी ये चाहते हैं कि भाई खूब अच्छे से रहे, समृद्ध रहे, ताकि हमारे माता पिता भी उतने ही प्यार से यहाँ पर रहें इस घर में।
हम्म। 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 जी।
और अगर नहीं भी हैं तो भी कहीं ना कहीं हम उन्हें याद करते हैं। जैसे अभी हम लोगों ने बात की ना कि हर कोने में, हर कपड़े में, हर जगह, हर बर्तन में कहना चाहिए, हर बिस्तर पर हम उन्हें तलाश करते हैं और उनकी छाया कहीं ना कहीं हमें दिखी जाती है, है ना?
हाँ। बिल्कुल। बेटी का चाहे विवाह हो जाए बुआ, लेकिन उसका मन कई बार मायके की तरफ भागता है, ये सोच करके कि मेरे माता पिता सुरक्षित तो है ना, भाई भाभी उन्हें अच्छी तरह से रख तो रहे ना, ये भावनाएं मन के अंदर उमड़ती रहती है।
हम्म। हम्म। जी।
और जब रक्षाबंधन आता है तो ये बातें और भी ज़ोर से मन में हिलोरे लेने लगती है और सोचते कि पहुंच जाए और देखें कि माता पिता ठीक तो हैं कि नहीं।
हम्म।
और इसके अलावा बुआ रक्षाबंधन के दिन हमें देखिए डॉक्टर जो होते हैं, पुलिस वाले जो होते हैं और सैनिक जो होते हैं, वो भी किसी न किसी तरह से हमारी रक्षा करते हैं।
बिल्कुल। हम्म। हाँ।
और सैनिक तो विशेष तौर पर कि वो हमारी सीमाओं की रक्षा करते हैं और वो वहाँ खड़े हैं, इसलिए हम अपने घर में त्यौहार मना रहे हैं, तो उन्हें भी रक्षाबंधन पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं और मन से ही हम उन्हें रक्षा सूत्र बांधते हैं।
जी। बिल्कुल। बांधते हैं, बिल्कुल बांधते हैं। और वो नाम अनाम जो भी और भी हमारे आसपास जो भी वातावरण में लोग हैं, वो सभी कहीं ना कहीं हमारे जीवन में हमारा कहना चाहिए कि हमारी शुभेच्छा की कामना करते हैं और कहीं ना कहीं हमारे पूरे जीवन में हमारी मदद कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
वैसे एक बड़ा प्यारा सा कुछ पंक्तियाँ लिखकर हमारे साथी ने भेजी है।
हम्म।
आया कितना पर्व सुहाना राखी लेकर आई बहना, बंध वाले जो धागा इसका, बंध वाले जो धागा इसका, धुल जाए मैल उसी के मन का, आया कितना पर्व सुहाना।
हम्म।
ये राखी है सबसे न्यारी, सब ये राखी है सबसे नई न्यारी, अनोखी प्यार की दुलारी, करती रक्षा पवित्रता की, कर दे राख मलिनता सारी, सुख शांति का नारा लेकर आया कितना पर्व सुहाना, प्रेम शांति और पवित्रता का पहनाए सबको ये गहना, यही तिलक इस दिव्य स्मृति का, हम भाई बहन भाई बहन बने रहना, मधुर वाणी की लेकर सिख लाने पुकार, आया कितना पार्व सुहाना। अच्छा।
हम्म और मोल के देखो इसका कितना, सुन लो यह कपिल का कहना, कभी ना भूलो इस बंधन को, राखी के पावन कंगन को, ऐसा पावन है मन भावन त्योहार, आया कितना पर्व सुहाना, आया कितना पर्व सुहाना, खुशियों में झूलते भाई बहन। तो ये पंक्तियाँ लिख करके भेजी हमारे श्रोता ने, तो बहुत बहुत धन्यवाद इन्हें।
हम्म।
और देखिए इस रक्षाबंधन के पर्व को नारियली पूर्णिमा के रूप में भी मनाया जाता है बुआ, है ना।
हाँ, बिल्कुल।
देखिए हमारा देश जो है विविधताओं से भरा हुआ है, अलग अलग स्थानों पर अलग अलग तरीकों से वहाँ की जो भौगोलिक परिस्थितियाँ हैं या वहाँ क्या काम ज़्यादा किया जाता है, इस आधार पर एक ही त्यौहार को अलग अलग तरीकों से मनाया जाता है।
जी।
तो ऐसा है कि गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक सहित कुछ पश्चिमी जो हिस्से हैं वो इस दिन को नारियली पूर्णिमा के रूप में मनाते हैं। और मछुआरे जो होते हैं वो रोजी रोटी के लिए समुद्र पर आश्रित होते हैं, इसलिए वे इस दिन को समुद्र देवता वरुण देव की पूजा करते हैं और उन्हें नारियल चढ़ाते हैं। उनके लिए ये दिन एक नए साल की शुरुआत माना जाता है।
जी। बिल्कुल, क्योंकि बारिश में जब उनका सारा कारोबार एक तरह से रुक सा जाता है और इसके बाद से फिर से वो फिर से अपनी जो नाव है समंदर में ले जा सकते हैं और आज से शुरुआत फिर से कर देते हैं और उनको नारियल चढ़ाकर फिर अपने सुरक्षा की कामना करते हैं, उनके खुशहाल रहने की कामना करते हैं कि जो भी उनका जो जीवन पर आधारित, जीवन पूरा उनका जल पर आधारित है, तो जल भी खुश रहे, वो भी खुश रहे, क्योंकि दोनों जो है एक कहते हैं ना अन्योन्याश्रित संबंध है, एक दूसरे पर निर्भर है।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसा नहीं कि तुम रहोगे तो हम नहीं रहेंगे, हम रहेंगे तो तुम नहीं रहोगे, ऐसा संभव ही नहीं है।
<laughs> जी। हम्म।
तो कुछ ऐसा ही है। आज हम और भी विषयों पर बात करेंगे ना मंजू बिटिया, तो ये भी बता दें क्योंकि आज संस्कृत दिवस भी है, तो इसकी ढेर सारी शुभकामनाएं देते हुए आज एक और दिवस है।
हाँ। हम्म। हाँ, बिल्कुल लापता पीड़ितों का दिवस है आज, तो इस दिन के बारे में भी हम बात करेंगे और व्यंजन जो है हाँ बिल्कुल कोशिश करेंगे बताने की कि आज रक्षाबंधन है तो बहनें जो है भाई के लिए क्या विशेष बना सकती हैं और वैसे कोई भी त्योहार और मीठे व्यंजन तो खाने का रिवाज है ही है।
हम्म। बताएँगे? हम्म। हम्म। होना ही चाहिए ना।
<laughs> हम्म, तो बुआ जी देखिए रक्षाबंधन के दिन ये ये जो चंदा मामा है ना <laughs> बड़े प्यारे हैं <laughs> हर बात के साक्षी होते हैं ये।
हम्म। हाँ।
देखिए अब बहन की भावनाएं देखिए, वो चांद को देख करके कह रही है कि भैया को संदेशा पहुंचाना, क्योंकि चांद यहाँ भी निकला है, चांद वहाँ भी निकलेगा।
जी हाँ। वहाँ भी निकला है, बिल्कुल सही बात है।
हम्म।
तो कुछ हमारे साथियों ने याद भी दिला दिया चंद्रयान के पहुँचने की वजह से कि धरती ने अपनी राखी भेज दी चंदा मामा के पास, है ना?
हाँ। हाँ, 23 अगस्त को ही पहुंच गए थे।
<laughs> जी हाँ।
<laughs> और कितने पूरे देशवासियों ने उस दिन कितनी खुशियां मनाई हैं और मना रहे हैं कि देश की इतनी बड़ी उपलब्धि है, तो हम सभी खुश होते ही हैं अपने देश की उपलब्धियों पर।
जी। बहुत बड़ी उपलब्धि है और मंजू बिटिया इस बारे में तो बहुत विस्तार से बात हम लोगों को फिर से करना चाहिए क्योंकि आ, आ, एक तो हमारे देश की समृद्धि का प्रतीक है वहाँ पहुँचना, एक उपलब्धि तो बहुत बड़ी है ही, उसके साथ साथ हमारी जो बहनें भी उसमें जुटी थीं, एक पारंपरिक वेशभूषा में थीं और ऐसे भी इंजीनियर थे जो कि बहुत टॉप रैंकिंग स्कूल में नहीं पढ़े थे, कॉलेजेस में नहीं पढ़े थे, ऐसे संस्थान से नहीं पढ़े थे, वो सब तो सब बाहर चले गए।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। जी। हम्म। हाँ।
उसके बाद वाले भी जो बचे हैं वो भी हमारे यहाँ बहुत महत्वपूर्ण है, यानी क्रीमी लेयर वो भी है।
जी। हाँ।
तो वो जो मेधा है, हमारे देश का दिमाग है, मस्तिष्क है, वो भी उतना ही कुशाग्र है।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो ये भी बहुत बड़ा दिखाता है कि किस तरह से हमारे देश में कितनी समृद्धि है और कितने हम समृद्ध हैं।
हम्म।
हमें फ़ख्र होना चाहिए इस बात पर।
बिल्कुल, बिल्कुल फ़ख्र है।
और ये त्यौहार के लिए बारे में एक दो लाइन हमारे एक साथी ने और लिखा कि राखी का धागा महज ये धागा नहीं है, ये तो बहन के कलेजे का तार होता है। भले एक माँ से जन्मे न जन्मे, ये तो कृष्ण द्रौपदी का प्यार होता है। बहन भाई बिछड़े भी तो राखी याद दिलाती है, तेरा कोई अनमोल रिश्ता किसे भूले, किसी से भूले कोई याद दिलाता है।
हम्म। बिल्कुल सही कहा। और बुआ आज एक और विशेष दिन है, लापता पीड़ितों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस है।
हम्म। हाँ, देखो भूलने से ही तो हुई ना बात।
और अगर <laughs> हाँ, और अगर अंग्रेजी में इसे कहते हैं कि International Day of the Victims of Enforced Disappearances, ये अंग्रेजी में कहते हैं, हिंदी में लापता पीड़ितों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस।
हाँ। जी।
और ये जो दिन है ये प्रत्येक वर्ष जो 30 अगस्त को मनाया जाता है, यानी आज ही के दिन संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इस दिन को मनाने की घोषणा 20 दिसंबर 2006 को की गई थी।
जी। अ, देखो ऐसा होता है कि ये लापता लोग अक्सर गायब हो जाते हैं, पता नहीं चलता है। इसका उद्देश्य यही है कि लोगों को लापता होने से रोकना, मतलब कोशिश करें कि आप इस ज़िम्मेदारी के साथ रहें कि ख़ुद न खोएं और ये दिख, ये दिलाना जो लोग जिम्मेदार होते हैं, जिन्होंने गुम किया है, उनको एक तरीके से सज़ा दिलवाना और समाज में ये हो रहा है, ये हम बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं है कि लोग लापता हो रहे हैं, ये भी जागरूकता इस दिन को मनाने का उद्देश्य है।
हम्म। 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 बिल्कुल, ऐसा लोग, क्योंकि क्या होता है ना कि जैसे समाज में से, घर में से कोई भी व्यक्ति अगर अचानक लापता हो जाए तो समाज के भीतर एक बहुत ही असंतोष का माहौल हो जाता है, लोग परेशान हो जाते हैं, घर के लोग परेशान हो जाते हैं और माहौल में भी एक अजीब सा एक डर समा जाता है।
जी। जी।
तो लोग इस विषय के प्रति, इस बात के प्रति जागरूक रहें, जागरूक रहें कि ऐसा ना हो।
जी।
अगर हो रहा है तो उसके कारणों को जानने की कोशिश करें, उन्हें रोकने की कोशिश करें। और समाज में इस ज़बरदस्ती लोगों के गुम हो, होना हो जाने की जो वारदातें हैं, इससे समाज में जो असुरक्षा की भावना उत्पन्न होती है, इससे केवल करीबी रिश्तेदार नहीं बल्कि पूरा समाज प्रभावित होता है, तो ये ना हो।
हाँ, बिल्कुल होता है। जैसे अगर यही घटना कहीं आपके पड़ोस में या आपके केवल मोहल्ले में हो जाए तो भी आप एक बार सुनकर चौंक जाते हैं कि ऐसा कैसे हो गया।
हम्म। हम्म।
उनके घर की स्थिति आपको थोड़ा सा भयभीत भी करती है कि उनके घर में अब क्या स्थिति हो गई होगी, अचानक से उनके पिता थे गायब हो गए, या माँ थी नहीं है, बेटा था नहीं है। और उसके बाद आप ये भी सोचते हैं कि कहीं हमारे साथ तो ना हो जाए।
हम्म।
अगर ये नहीं भी सोचते हैं तो समाज में एक रहने के प्रति हमारी एक जिम्मेदारी है, हम एक संवेदनशील नागरिक हैं, तो हमें लगता है कि अरे ये क्या हो गया, तो थोड़ा सा जागरूक होना चाहिए और जो लोग हैं उनको दंड भी मिलना चाहिए।
जी। हम्म। जी बिल्कुल। और देखिए आज एक और विशेष दिन है, विश्व संस्कृत दिवस के रूप में भी इस दिन को हम मनाते हैं ना।
जी हाँ, और ये होता है पूर्णिमा के दिन, रक्षाबंधन के दिन, है ना?
हम्म। बिल्कुल। और इसी दिन को हम रक्षाबंधन का ही दिन है, इसी को संस्कृत दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि संस्कृत भाषा को प्राचीनतम भाषा माना गया है और हम सभी इस भाषा का सम्मान करते हैं और हमारे सभी जो पौराणिक ग्रंथ है इसी भाषा में लिखे गए हैं और कई कल्याणकारी मंत्र हैं जिनका आज भी हम मंत्रोच्चार करते हैं, ये सभी संस्कृत भाषा में ही लिखे गए हैं।
हम्म। जी हाँ, और हमारे साथी लिख रहे हैं कि भारत में हर साल श्रावण पूर्णिमा को विश्व संस्कृत दिवस या संस्कृत दिवस के रूप में मनाया जाता है। संस्कृत को सभी भारतीय भाषाओं की जननी भी कहा जाता है। ये विश्व की सबसे प्राचीनतम भाषाओं में से एक है।
हम्म।
दुनिया में पहली बोली जाने वाली भाषाओं में से एक संस्कृत का भारत के प्राचीन इतिहास में बहुत महत्व है।
हम्म।
इसे देवताओं की भाषा भी कहा जाता है। भारत के गौरवशाली अतीत में इसके स्थान को जीवंत रखने के उद्देश्य से विश्व संस्कृत दिवस मनाया जाता है। इस भाषा के पुनरुत्थान और संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए विविध कार्यक्रम, सेमिनार आदि के माध्यम से दुनिया भर में विश्व संस्कृत दिवस मनाया जाता है।
बिल्कुल। और संस्कृत दिवस अपने आप में एक अनूठा दिन है बुआ, क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर किसी भी अन्य प्राचीन भाषा में इस तरह का उत्सव नहीं मनाया जाता है।
जी।
और श्रावणी पूर्णिमा पर ऋषि मुनियों का स्मरण और पूजन का विधान भी है, क्योंकि हमारे ऋषि मुनि संस्कृत साहित्य के मूल स्रोत माने गए हैं और इसलिए इसे ऋषि पर्व के रूप में भी मनाया जाता है।
जी। मनाया जाता है। श्रावणी भी आज की पूजा जो होती है सुबह उसे श्रावणी भी कहते हैं, श्रावण मास की वजह से भी कहते हैं।
हम्म।
और संस्कृत देखने में सुनने में ऐसा लगता है बहुत क्लिष्ट है, बहुत कठिन है, लेकिन एक बड़ी इसकी खूबी जो है ये सोच की वही वाली बात है कि जैसा लिखा जाता है, जैसा बोला जाता है, एक सूत्र जो होता है वही सब जगह लागू होता है और सूत्र में बहुत सारी चीज़ें समझा दी जाती हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
यानी जैसे अगर हम कहें तो आधा वाक्य हुआ और इको एड़ची जैसे ऐसे कह दिया और इससे बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है कि कहाँ पर क्या लगेगा, या जब दो चीज़ें संधि जब होगी तो ई का ए हो जाएगा कि अ का ई का आ होगा, मतलब ये सब बता दिया जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
तो बस उस सूत्र को पढ़ना होता है। आजकल हम सिम की बात करते हैं, ये सब वैसा ही था जब बस खुल जा सिम सिम वाला था मामला कि ये सूत्र अगर आपने समझ लिया तो आपको कहीं पर भी उसके व्याकरण में कोई कठिनाई नहीं होगी, इतनी वैज्ञानिक ये भाषा है, है ना?
जी हाँ। हम्म इसीलिए तो बुआ कहते हैं ना कि सबसे अधिक कंप्यूटर फ्रेंडली भाषा का किताब मिला है इस भाषा को कि अगर कंप्यूटर का उपयोग करते समय जो सबसे सटीक भाषा होती है वो संस्कृत मानी गई है।
जी। जी। जी हाँ। हम्म। क्योंकि बताया ना कि जैसे कहीं पर भी इसमें बदलाव नहीं है, अन्य भाषाओं में है और हम उसको बड़ी आसानी से सीख रहे हैं और बड़े मज़े से सीख रहे हैं।
हम्म।
हमारे साथी अपनी बात साझा कर रहे हैं।
हम्म।
स्कूल में संस्कृत विषय में सबसे ज़्यादा नंबर आता था। हमारे स्कूल में इस विषय में पास करना बहुत ज़रूरी था। इस विषय को पढ़ाने के लिए एक पंडित जी आते थे जो स्कूल में पूजा पाठ भी कराते थे और संस्कृत भाषा में एक में अनेक शब्दों पर बहुत जोर देते थे। कहते थे जो इसे अच्छी तरह से समझ गया उसके लिए संस्कृत सरल भाषा हो जाएगी।
हम्म और बुआ जी कहते हैं कि हमारे प्राचीन भारत में इस दिन से ही शिक्षण सत्र और वेद पाठ शुरू किया जाता है और छात्र इसी दिन से शास्त्रों का अध्ययन करते थे और इसीलिए कहा जाता है कि गुरुओं के पूजा का भी ये दिन माना गया है।
हम्म। जी हाँ बिल्कुल, गुरा गुरु की पूजा की जाती है और उन्हें याद किया जाता है क्योंकि उन्हीं की वजह से हम सब भाषा हो या कुछ भी हो, गुरुकुल परंपरा में अगर देखा जाए तो हम एक व्यक्तित्व जो पूरा निखर कर आता था जब गुरुकुल में हम जाते थे तो केवल भाषा नहीं सीखते थे, बहुत कुछ सीखते थे, आचरण सीखते थे, संस्कार सीख कर आते थे, उस थाती के तौर पर उसको लेकर आते थे, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती थीं।
हम्म। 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 जी। हाँ। हम्म। बिल्कुल।
हम्म।
और इस दिन को मनाने का उद्देश्य यही है कि हम इस भाषा को थोड़ा भूलते जा रहे हैं तो फिर से याद करें और अपनी समृद्ध परंपराओं को याद करें, अपनी समृद्ध भाषा को याद करें और सीखने का प्रयास करें और हो सके तो थोड़ी बहुत बोलचाल में भी इसे इस्तेमाल करें।
जी। हम्म। <laughs> हाँ, भाषा तो अगर हम अगर बहुत दिक्कत लगती है, नहीं सीख सकते, तो कुछ श्लोक आदि जब हम याद करते हैं तो मंजू बिटिया एक बात तो है कि हमारा उच्चारण बहुत शुद्ध होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत सारी चीज़ें हमें मतलब कहना चाहिए कि पूरा जो हमारे मुंह का ज़बान का जो बोलने का तरीका है, मुंह खुलता है, बहुत सारे ऐसे अक्षर जो हम नहीं बोल पाते हैं वो हम बोलना सीख जाते हैं।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं उच्चारण का दोष अगर है, अगर आप इसको सीख लेंगे, बोलने लगेंगे तो अभ्यास से तो बोलने ही लगेंगे।
हम्म।
वैसे हमारे साथी लिख रहे हैं कि रक्षाबंधन श्लोक बोलने में पसीने छूटते थे। इन्होंने लिखा है ये न बद्दो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलो।
हम्म।
कई दिन पहले से ही इसे रट्टा मारकर याद करते थे, गलत बोलने पर भैया बहुत चिढ़ाते थे और पैसा भी काट लेते थे। क्लास में भी इस श्लोक को सुनने के लिए बोला जाता था, सुनाने के लिए। <laughs> तो भाई बहुत सारी जगह पर ये भी होता था, है ना?
जी। हाँ, <laughs> बिल्कुल। हुँ, तो बुआ देखिए हमारा भारत कितना समृद्ध रहा है और कितनी समृद्ध विरासत रही है इसकी, उन्हें उसे हमें हमेशा याद रखना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल याद रखना चाहिए और संस्कृत भाषा उसी विरासत में से एक है और वही एक अनमोल रत्न वो भी है, है ना?
हुँ। एक है। हाँ, हमारे एक श्रोता लिखते हैं बुआ कि विश्व संस्कृत दिवस संस्कृत को सभी भाषाओं की जननी कहा जाता है।
हम्म।
हमारे सभी महाग्रंथ संस्कृत में लिखे गए हैं। विद्यालयों में भी तीसरी भाषा के रूप में संस्कृत को अधिकतर विद्यालयों में पढ़ाया जाता है। मैंने भी कक्षा दस तक काफ़ी समय तक संस्कृत विषय पढ़ाया और रिजल्ट भी मेरा सौ प्रतिशत रहता था। काफ़ी श्लोक वगैरह याद थे और बहुत अच्छा लगता था संस्कृत पढ़ना और पढ़ाना।
क्या बात है तो मतलब हमारी ये जो साथी हैं वो शिक्षिका हैं और पता चल रहा है इससे और अंक जब आते हैं तो ज़ाहिर है कि गणित की तरह ही संस्कृत है तो ज़ाहिर है कि जैसे हम लोगों ने बताया कि कंप्यूटर की भाषा है तो इसीलिए ये है मान्य क्योंकि इसमें बिल्कुल गणित की तरह है हमेशा दो दूनी चार ही होगा कभी छः पाँच नहीं होगा।
जी। हाँ।
संस्कृत दिवस से हार्दिक हार्दिक शुभकामना है हमारे साथी लिख रहे हैं उसमें ये भी आगे लिख रहे हैं कि अस्मिन वसरे एकम आंग्ल पद्यम गीर्वाण भाषा यही।
हम्म। हम्म।
तो ये भी इन्होंने लिखकर भेजा है और हमारे एक साथी बहुत सारी चीज़ें सभी बधाई दे रहे हैं।
हम्म।
तो कोशिश कीजिए कि कहीं ना कहीं से संस्कृत अपने बच्चों में सिखाने के मतलब अगर डालें आदत तो एक भाषा ये भी पढ़ सकते हैं है ना?
हाँ। जी, और हमने अ, अ, लापता पीड़ितों का जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है इस बारे में बात की।
हम्म। हाँ।
हमारे एक श्रोता ने अ, लिख कर के भेजा है कि लापता की बात से डर सा हो जाता है। हमारे परिवार की एक बहू का भाई जो कि शादीशुदा है, बत्तीस वर्ष का, बनारस में रहता है। एक दिन दोपहर में रोज़ की तरह दुकान से खाना खाने घर आया और शाम को चार बजे वापस गया। रात को दुकान से जब उसके पिताजी और बड़े भाई वापस आए तो पूछे क्या तबीयत खराब हो गई है उसकी, वो दुकान क्यों नहीं आया, पता नहीं, आज चार साल हो गए उसका कोई अता पता नहीं मिला।
ओह।
तो बहुत बहुत ढूंढा गया उसे पर नहीं मिले। तो इस तरह की वारदातें जो हो जाती है ना, इससे थोड़ा सा डर सा लगता है।
जी हाँ डर सा लगता है इसीलिए तो ये दिवस मनाया जाता है और
और हम्म कि बिल्कुल आप अवेयर रहे हैं, है ना?
हाँ बिल्कुल सजग रहें कहीं से भी कहीं इधर उधर हो तो पता लगे। अब तो कहीं कहीं आपकी अपनी लोकेशन अगर आप दे दें घर वालों को उसमें साझा कर लें तो अपने फ़ोन से भी घर वालों को पता लगेगा कि आप कहाँ जा रहे हैं कहाँ नहीं जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
इसको अक्सर हम सोचते हैं कि हमारी जो ये निजता है उसमें कहीं ना कहीं लोग सेंध लगा रहे हैं तो ऐसा नहीं है ये अपन अपनी सुरक्षा के लिए भी है।
हम्म। जी।
तो ऐसे लोग सोचते हैं ना कि अब बच्चे की अच्छा मम्मी पापा देख लेंगे हम कहाँ हैं। तो भाई ऐसा ना सोचें इसका ये भी पक्ष है।
हाँ, और एक बुआ मुझे एक बात यहाँ याद आई कि बच्चों को जब माता-पिता कहते हैं ना कि आप कहाँ जा रहे हैं हमें बता दीजिएगा, तो बच्चों को ऐसा लगता है कि माता-पिता हाँ हमारे ऊपर शक कर रहे हैं और हमारे निजी जीवन में बहुत ज़्यादा वो दखलंदाजी कर रहे हैं, जबकि उनका उद्देश्य ये होता है कि बच्चा कहाँ है हमें पता रहे ताकि बच्चे की सुरक्षा को सुनिश्चित किया जा सके।
जी। शक कर रहे हैं। दखल। जी। किया जा सके और ये दोनों तरफ से है।
हम्म।
इसी तरह से माता पिता अगर कहीं जाएं तो बच्चों को बताकर जाएं या केवल पिता जा रहे हैं कहीं तो घर में बताकर जाएं, माँ कहीं जा रही हैं तो बता दें।
हम्म।
घर का कोई भी सदस्य कहीं भी जा रहा है तो एक किसी एक को तो आप पूरा बता कर जाइए, भरोसे में रख लीजिए, किसी को बहुत अच्छा दोस्त बना लीजिए घर में और उसको बता कर जाइए और उस दोस्त को मौका मिले तो मिठाई भी खिला दीजिए।
हम्म। जी। बिल्कुल, हाँ। हाँ, बिल्कुल, लेकिन मिठाई बनानी तो पड़ेगी ना पहले।
तो बताओ ना, इसीलिए तो कह रहे हैं कि कब बताओगी भाई?
चलिए, अब ये देखिए स्नेह भरा दिन है तो स्नेह भरी मिठास भी होनी चाहिए तो अ, और इसके साथ स्वास्थ्य का ध्यान भी रखना बहुत ज़रूरी है।
हम्म जी। हाँ देखो मंजू बिटिया आ गई है भैया, हम तो डर लग रहा था कि पकौड़ी खाएँ कि नहीं खाएँ।
<laughs> नहीं खाएँगे बुआ जी, लेकिन पहले हाँ, मखाने की खीर हम खा लेते हैं, पहले मुँह मीठा कर लेते हैं और मखाना बहुत अ, हेल्दी होता है, बहुत सारे उसके अंदर न्यूट्रिशन अ, वैल्यू उसकी बहुत अच्छी होती है।
हाँ कच्चे केले का हम बताएँगे, लेकिन पहले तुम अच्छा ठीक है। जी। जी।
तो हमें क्या करना है, मखाने 100 ग्राम लेना है, दूध डेढ़ लीटर लेना है, चीनी एक सौ पचासी ग्राम लेनी है, चाहे तो थोड़ा कम लीजिए ताकि मिठास आपको परेशान ना करे।
जी।
और बादाम अ, थोड़े से लेने हैं, उसके छोटे-छोटे टुकड़े काट लें, केसर लेना है थोड़ा सा, पिसी हुई इलायची 4-5 लेनी है और किशमिश हमको 7-8 लेनी है। बनाने के लिए सबसे पहले अ, थोड़ा सा पहले मखानों को आप ऐसा सूखा ही रोस्ट कर लें, सेक लें किसी कढ़ाई में डाल के, और उसके बाद ग्राइंडर में डाल करके उसको पीस लें और कटोरी में थोड़े से दूध में केसर डालकर उसको अलग रख दें ताकि केसर भीग जाए।
जी।
अब हमें करना क्या है कि अ, कढ़ाई को चढ़ाना है अ, अ, और उसमें दूध डाल दें, दूध गर्म होने के लिए रख दें। जब उबाल आ जाए तो उसको आंच थोड़ी कम करके ये जो मखाना हमने पीस करके रखा है और इसी के साथ इसमें पोस्त के दाने भी अगर हम डाल दें तो इसकी पौष्टिकता और भी बढ़ जाती है, है ना, स्वाद भी बढ़ जाता है।
जी। और अच्छा हो जाएगा। हम्म और स्वाद भी बढ़ जाता है, थोड़ा अलग आ जाता है हाँ।
तो फिर उसके बाद में उबाल आने पर ये मखाने और अगर चाहें तो पोस्त के दाने वो डाल दीजिए। दूध जब गाढ़ा हो जाए तो उसमें चीनी डाल दें और 5 मिनट अ, उसे ऐसा ही पकने दें और उसके बाद गैस बंद कर दें।
जी।
फिर उसमें बादाम, केसर, इलायची, किशमिश डालें और ठंडी करके और थोड़ा सा अच्छा सजा संवार के उसको और परोसें। देखिए ये टेस्टी तो है ही और पौष्टिक भी है।
बिल्कुल। बिल्कुल, और इसमें अगर आप चाहें तो थोड़े से जो मखाने हैं बिना पीसे हुए भी अलग आप उसको सूखा भून के रख सकते हैं और उनको थोड़ा सा ऊपर जैसे कि बाकी जो हमने मेवे डाले हैं वैसे ही थोड़े से आधे कटे हुए भी मखाने आप डाल दें तो वो और सुंदर लगेगा, थोड़ा सा इसकी खूबसूरती और बढ़ जाएगी।
हम्म। हम्म। हाँ।
जैसे कि सब्ज़ी आदि में भी मखाने डाले जाते हैं ना, तो वैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी, जी। हम्म। हम्म।
नारियल और गुलाब के लड्डू बता देते हैं।
हाँ।
इसमें कच्चा नारियल लेना है लगभग 200 ग्राम, कद्दूकस किया हुआ, सूजी चाहिए दो बड़े चम्मच, गुड़ चाहिए डेढ़ सौ ग्राम लगभग, और काजू बादाम दो दो बड़े चम्मच कटे हुए चाहिए, किशमिश एक बड़ा चम्मच ले लीजिए, इलायची पाउडर चाहिए चौथाई छोटा चम्मच, ताज़े गुलाब की पंखुड़ियाँ अगर मिल जाए तो बहुत अच्छा है, मतलब इसमें तो चाहिए ही।
हम्म। हम्म।
फिर तीन बड़ा चम्मच देसी घी चाहिए, एक बड़ा चम्मच चिरौंजी के दाने, चिरौंजी के दाने थोड़े से ले लीजिए।
हम्म।
करना क्या है आपको कि घी आपको बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, गुलाब की पंखुड़ियाँ तीन बड़ा चम्मच चाहिए।
हम्म।
अब देसी घी थोड़ा सा आप ले लें कढ़ाई में, सूखे मेवे जो है उन्हें भून कर निकाल लें और बचे हुए घी में सूजी डालकर मध्यम आंच पर थोड़ा सा सेक लें धीरे धीरे गुलाबी होने तक।
हम्म। हम्म।
अब इसमें कद्दूकस किया हुआ नारियल डालकर सात से आठ मिनट तक इसे भूनें।
हम्म।
नारियल का पानी सूख जाने पर गुड़ डालकर पंद्रह मिनट थोड़ी देर और चलाएँगे, लगभग हमें लगता है पाँच मिनट में हो जाएगा ये।
हुँ। हुँ।
पाँच मिनट तक चलाएँ, मेवे भी अब इसमें मिला दें।
हुँ।
जब मिश्रण इकट्ठा होने लगे तो इसे आँच पर से उतार लीजिए। इसमें गुलाब की पंखुड़ियाँ मिला दीजिए, इलायची पाउडर मिला दीजिए और जब थोड़ा सा ठंडा होने लगे हल्का हल्का तो लड्डू बनाती जाइए और चिरौंजी और गुलाब की पंखुड़ियाँ ऊपर से भी चिपका देंगे तो और सुंदर लगेगा।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो इसको खूबसूरती से परस दीजिए और हम परस दें एक प्यारा सा गीत।
हाँ, क्या बात है। हाँ, गीत परस जी।
हाँ।
एक चाँद चकोर जैसा एक और व्यंजन भी हम
अरे तुमने काली घटा की बात की तो ज़ाहिर है कि बारिश होगी, फिर पकौड़े खाए जाएँगे। तो कच्चे केले के पकौड़े हम बताते हैं, फिर देखते हैं तुम क्या बता रही हो।
हाँ।
देखो हम तो बना रहे हैं कच्चे केले के पकौड़े ताकि तुम कहो कि ये पौष्टिक भी है।
हाँ। जी।
कच्चे केले चाहिए चार पाँच, बेसन चाहिए दो कटोरी, नमक छोटा चम्मच चाहिए, अदरक हरी मिर्च पेस्ट चाहिए दो बड़े चम्मच, गरम मसाला चाट मसाला एक एक छोटा चम्मच चाहिए, पुदीना पाउडर एक छोटा चम्मच, नींबू का रस दो छोटा चम्मच और कटा हुआ धनिया।
हुँ।
फिर इसी तरह से काले सफ़ेद तिल, काले या सफ़ेद तिल आप ले लीजिए और तेल चाहिए तलने के लिए। केलों को छीलकर तिरछे टुकड़े काट लें इसके, लगभग मतलब मोटाई तो बहुत ज़्यादा तो नहीं, अपने हिसाब से आप देख लें और एक बर्तन में इसे रख लीजिए।
हुँ। हुँ।
फिर इसमें नींबू का रस, अदरक हरी मिर्च का पेस्ट, एक चम्मच नमक, गरम मसाला, पुदीना पाउडर, चाट मसाला सब अच्छी तरह से मिला लें।
हुँ।
इसे ढककर आधे घंटे के लिए रख दीजिए ताकि उसमें जज्ब हो जाए।
हुँ।
अब बेसन में जो नमक और हरा धनिया मिला दें और घोल बना लीजिए।
हुँ।
इसे भी 20-25 मिनट के ढककर रख दीजिए। आप देखेंगे इसको जब बेसन घोल के रखते हैं तो उसका अलग ही स्वाद आता है।
हाँ।
केले के टुकड़े को निकाल कर अलग रखें। बेसन के मिश्रण को अच्छी तरह से फेंट लीजिए और इसमें जो हर जो मैरिनेट हो चुका है केले का टुकड़ा उसको बेसन के मिश्रण में डुबोकर ऊपर से थोड़ा सा तिल और धनिया बुरक दें।
हुँ।
ये हिस्सा ऊपर रखते हुए तेल में डाल दीजिए।
हुँ।
मध्यम आंच पर सेक लें इसे, फिर उलट पलट कर सेक लें अच्छी तरह। बाकी जैसे आप पकौड़े तलते हैं वैसे ही, और केले के स्पेशल पकौड़े तैयार हो गए।
हुँ।
तो खाइए इसको चटनी के साथ।
हाँ, और बिल्कुल और मैरिनेट करने की वजह से केलों के टुकड़ों में मसालों का जो टेस्ट है, वो भी बहुत अंदर तक चला जाता है और बड़ा अच्छा लगता है और मुझे लगता है अच्छे कुरकुरे ये अ, पकोड़े बनेंगे तो इन
जी, अंदर आ जाता है बिल्कुल। बहुत। आ, आप चाहें तो बेसन में एक चुटकी अगर चाहें तो सूजी भी मिला लेंगे, थोड़ा और कुरकुरापन आ जाएगा, है ना?
हाँ।
जी।
अब एक अ, एक और हेल्दी एक रेसिपी है टाकोस, है ना?
हम्म, क्या बात है।
तो इसके लिए अ, सामग्री चाहिए हमें अ, 2 कप मैदा, 1 कप मक्के का आटा और चौथाई छोटा चम्मच नमक और तेल। ये तो टाकोस बनाने के लिए चाहिए और भरावन के लिए जो सामग्री चाहिए अ, उसमें अंकुरित किए हुए मूंग, मोठ और चना, तीनों में से अगर एक उपलब्ध हो तो नहीं तीनों उपलब्ध हो तो जो भी आप ले सकते हैं।
हम्म हम्म।
एक मध्यम आकार का उबला हुआ आलू चाहिए, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटा बारीक कटा टमाटर चाहिए, आधा कप मथा हुआ दही चाहिए और स्वाद के हिसाब से नमक, काला नमक, लाल मिर्च, भुना पिसा हुआ जीरा चाहिए, चाट मसाला, हरी मिर्च और बारीक सेव, ये आप अपने स्वाद के हिसाब से ले लीजिए।
के हिसाब से देख लें उसको। हाँ,
अब बनाने के लिए हमें क्या करना है कि मैदा, मक्के का आटा और नमक, इन तीनों को मिलाएँ और पानी से आटा, जैसे कि रोटी का आटा हम गूंथते हैं वैसा गूंथ लीजिए।
गूँथ लें, हाँ।
अब इसकी लोई बनाएँ और मैदा का पलेथन उस पर लगाते हुए पतली रोटी जैसा बेल लें और कांटे से पूरी रोटी पर निशान बना दें ताकि वो फूले नहीं।
बिल्कुल।
और फिर किसी कटर या कटोरी की मदद से इसे गोल काट लें, एकदम गोल बन जाएगा ये।
जी।
और गर्म तेल में डालकर इसको फटाफट पलट दें और चिमटे से निकाल कर उसके बाद क्या करना है कि एक कपड़े के नेपकिन में इसे रखना है और हल्के हाथों से कोई गोल रूलर या फिर जैसे रोटी बनाने का जो बेलन होता है उसको बीच में रख करके दोनों तरफ से दबाएंगे तो होगा क्या कि वो थोड़ा सा दोनों तरफ से मुड़ जाएगा, तो उसमें जो हम सामग्री रखेंगे ना वो नीचे गिरेगी नहीं।
हाँ, हाँ। जी। मुड़ जाएगा। गिरेगी नहीं, बिल्कुल सही बात।
बस ऐसा आकार हमें इसे देना है। और
जैसे कि एक नैपकिन रखने वाला होता है ना होल्डर, उसके बीच में ऐसे रखते हैं, बिल्कुल वैसे ही उसको करना है।
हाँ हाँ जी बिल्कुल ऐसा हमें कर लेना है।
जी। हुँ।
और उसके बाद में आलू बारीक आलू जो उबला हुआ है वो बारीक काट लें। अंकुरण जो हमारे पास में अंकुरित अनाज है उसको भाप से थोड़ा नरम कर लें। उसमें एक बड़ा चम्मच तेल गर्म करके अंकुरण पर डाल दें थोड़ा सा। लाल मिर्च, हरी मिर्च, दोनों तरह के नमक, चाट मसाला, जीरा, आलू, टमाटर ये सब मिला लें। और एक प्लेट में अब हमें टाकोस को रखना है और अंकुरण वाला जो ये मिश्रण है उसमें थोड़ा थोड़ा डाल देना है।
जी। हुँ।
ऊपर से दही डालना है, मसाले डालने हैं और चटनी और बारीक सेव डाल दीजिए। ये देखिए दिखने में भी बड़ा सुंदर लगेगा और खाने में तो स्वादिष्ट होगा ही।
बिल्कुल। ल होगा ही।
हाँ तो बुआ देखिए घड़ी ने भी हमको इशारा कर दिया है और कह रही है कि अब आप आज्ञा लीजिए।
जी।
तो आप सभी को Manju Dvivedi नमस्कार।
और बुआ का नमस्कार।
विविध भारती।